नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय हिंद, राम राम सबको। स्वागत है आप सबका Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर और मैं चांदनी Mahendras तहे दिल से आप सबका स्वागत करती हूँ। तो बज चुके हैं सुबह के 6:30 और आज अगर हम बात करें तो आज है 21 जनवरी, तो बिल्कुल जो है थर्सडे और कहीं ना कहीं वीकेंड पे आ गया है। तो I hope सबने अपनी स्ट्रैटेजी बढ़िया तरीके से इस पूरे वीक में क्या की होगी, फुलफिल की होगी। और जितने भी कैंडिडेट्स के मेन्स के एग्जामिनेशन है, बिल्कुल काम डाउन रहना है, स्ट्रेस फ्री रहकर क्या करनी है, पढ़ाई करनी है, क्योंकि अब हमारे पास सिर्फ 10-12 दिन ही बचे हुए हैं। तो जितने भी कैंडिडेट्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जल्दी से बता दीजिए कि वॉइस ऑडिबल है कि नहीं, वीडियो क्लियर है कि नहीं, is everything is okay, all set. तो शुरुआत करते हैं हमारे आज के हैशटैग से, वो है कौन सा, ड्रीम बिग और वर्क स्मार्ट। तो बिल्कुल बड़ा सोचना है और स्मार्टली काम करना है। हार्ड वर्क करने का जमाना जो है वो चला गया है, अब क्या करना है, हमें स्मार्ट वर्क करना है। तो देख लेते हैं हमारे साथ साथ कौन कौन कनेक्ट हो चुका है। निधि मैम जुड़ चुकी है हमारे साथ, Ritika ma'am is here, Abhishek sir, Palak ma'am very good morning, Bharti ma'am जुड़ चुकी है, Pankaj sir is here, Anjali ma'am, Saumya ma'am, Ravi sir, Ritesh sir, Vikas sir जुड़ चुके हैं, शशिकांत सर, प्रवीण सर जुड़ चुके हैं। तो शुरुआत करते हैं आज के हमारे इंपॉर्टेंट डे से और देख लेते हैं कि हमारी लिस्ट के हिसाब से आज कोई इंपॉर्टेंट डे है कि नहीं। तो बिल्कुल हमारी लिस्ट के हिसाब से आज कोई इंपॉर्टेंट डे नहीं है। अगर कोई इंपॉर्टेंट डे बीच में भी मेंशन रहेगा तो बिल्कुल उसे मैं पीडीएफ में अपडेट कर दूंगी, तो एक बार चेक जरूर करते रहिएगा। ये कॉलम्स इसलिए बनाकर दे देते हैं ताकि जो है आपको बाद में रिवाइज करने में भी दिक्कत ना हो। फिर आप बाद में ये कहते हैं कि पूरी डेट्स एक साथ चाहिए हैं, तो हम इसलिए जो है इस चार्ट ही में अपडेट करते जाते हैं, जिससे बाद में आसानी से हम क्या कर पाए, रिवाइज भी कर पाए। तो अपने current affairs एनालिसिस के साथ शुरुआत करते हैं, लेकिन उसके पहले क्या ही बनता है, ब्रेनस्टॉर्मिंग, एमसीक्यूज और वार्म अप सेशन तो डेफिनेटली बनता है। तो जल्दी से बता दो सब लोग जो है रेडी हो कि नहीं क्वेश्चन के लिए। और पहला क्वेश्चन आ रहा है आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर, वो ये है, Who has been appointed as the new chairman of the Sri Somnath Trust, which manages the historic Somnath Temple in Gujarat? Gujarat में ऐतिहासिक सोमनाथ मंदिर का प्रबंधन करने वाले श्री सोमनाथ ट्रस्ट के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आपको बताना है कि नया चेयरमैन जो है किन्हें बनाया गया है, नया चेयरमैन जो है किन्हें बनाया गया है श्री सोमनाथ ट्रस्ट का। तो जल्दी से जो है कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दो फटाक से, नया चेयरमैन किन्हें बनाया गया है हिस्टोरिक सोमनाथ टेम्पल के ट्रस्ट का, जो गुजरात में लोकेटेड है। तो बिल्कुल किन्हें बनाया गया है भाई, मोदी जी को बनाया गया है। केशुभाई पटेल जी के पास जो है किसके बाद किसको बनाया गया है, नरेंद्र मोदी जी को बनाया गया है। पहले जो है फॉर्मर चीफ मिनिस्टर जो गुजरात के हुआ करते थे वो इसके क्या थे, अध्यक्ष थे। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर। Mark Rutte has resigned as the Prime Minister of which country along with his entire cabinet? Mark Rutte ने अपने पूरे मंत्रिमंडल के साथ किस देश के प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया है?
तो चाइल्ड केयर की जो सब्सिडीज होती थी उसमें क्या हुआ है, स्कैंडल हुआ है, घोटाला हुआ है, जिस वजह से अगर मैं बात करूं तो मार्क रुटे जो प्राइम मिनिस्टर हैं और उस कंट्री के एंटायर कैबिनेट ने इस्तीफा दे दिया है अपने पद से। तो आपको बताना है ऐसा जो है किस कंट्री में हुआ है। जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर लिखकर बता दो। Very good morning Bhim sir. ऐसा जो है किस कंट्री में हुआ है कि उसके जो है प्राइम मिनिस्टर के साथ साथ पूरे कैबिनेट ने इस्तीफा दे दिया है? तो बिल्कुल वो यूरोपियन कंट्री है, कौन सी भाई? नीदरलैंड्स। तो चाइल्ड केयर राइट्स पर जो सब्सिडीज दी जाती है उस पर स्कैंडल किया गया है, घोटाला हुआ है, जिस वजह से पूरे की पूरी कैबिनेट ने इस्तीफा दिया है। कहाँ पर? <clears throat> Netherlands में। नीदरलैंड्स की कैपिटल की बात करें तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दो कि नीदरलैंड्स की कैपिटल क्या है भाई। नीदरलैंड्स जो है वो यूरोप में एक कंट्री है। नीदरलैंड्स की कैपिटल क्या है? एम्स्टर्डम है। नीदरलैंड्स की कैपिटल क्या है? एम्स्टर्डम है। वर्ल्ड का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज भी कौन सा कहा जाता है? Amsterdam stock exchange. और एशिया का सबसे पुराना कौन सा कहा जाता है भाई? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज कहा जाता है। और अगर हम करेंसी की बात करें किसकी? नीदरलैंड्स की, तो करेंसी क्या होगी वो भी लिखकर बताओ जल्दी से, ठीक है। कैपिटल की बात करें तो वो तो कौन सी हो गई? एम्स्टर्डम हो गई। और करेंसी कौन सी होगी? यूरो, क्योंकि यूरोपियन कंट्री है ये। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं, ओके नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। What was the profession of the Padma award winner V Shanta ji who has passed away recently? Padma पुरस्कार विजेता वी शांता जी जिनका हाल ही में निधन हो गया है, उनका पेशा क्या था? वो किस फील्ड से बिलोंग करती थी? जल्दी से बता दो भाई, वो किस फील्ड से बिलोंग करती थी वी शांता जी, जिनका हाल ही में क्या हो गया है? निधन हो गया है। जिनका हाल ही में क्या हो गया है? निधन हो गया है। आपको बताना है कार्डियोलॉजिस्ट थी, ऑन्कोलॉजिस्ट थी, गायनेकोलॉजिस्ट थी या एंडोक्रिनोलॉजिस्ट थी। तो बिल्कुल किस फील्ड से बिलोंग करती थी? कैंसर ट्रीटमेंट से जो है लड़ने के लिए मदद करती थी पेशेंट्स की, तो क्या थी? ऑन्कोलॉजिस्ट थी। क्या थी? ऑन्कोलॉजिस्ट थी। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं, okay very good, good morning Archana ma'am. Next question की तरफ बढ़ रहे हैं। Which state recently organise its first ever bird festival Kalrav at the Nagi Nakti bird sanctuary? किस राज्य ने अपने सबसे पहला जो है पक्षी का महोत्सव कलराव मनाया है वहां पर नागी नाटकी बर्ड सेंचुरी में? ठीक है, नागी नाटकी बर्ड सेंचुरी में अपना सबसे पहला बर्ड फेस्टिवल जो है किस स्टेट ने रिसेंटली ऑर्गेनाइज किया है? तो ध्यान रखना वो कौन सा स्टेट है भाई? बिहार है। और ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा कि नागी नाकटी बर्ड सेंचुरी पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर लोकेटेड है, तो ध्यान रखना बिहार में लोकेटेड है, क्योंकि क्वेश्चन बनने के चांसेस बहुत हाई हैं यहाँ से। नेक्स्ट पढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। In which state is the Satish Dhawan space centre SDSC located? Satish Dhawan अंतरिक्ष केंद्र किस राज्य में स्थित है? सतीश धवन स्पेस सेंटर जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है? तो सतीश धवन स्पेस सेंटर कहाँ पर लोकेटेड है? श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश में। वो जो आप सुनते रहते हो श्री हरिकोटा, श्री हरिकोटा, वो जगह है कहाँ पर? आंध्र प्रदेश में, जहां पर Satish Dhawan space centre located है। नेक्स्ट पढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
Which state is known as the soya region of India? किस राज्य को भारत का सोया क्षेत्र कहा जाता है? वहां पे सबसे ज्यादा सोया बीन्स ग्रो होती हैं, ठीक है। तो सोया रीजन जो है किस स्टेट को कहा जाता है? बिल्कुल वो जो है हिंदुस्तान का दिल भी कहा जाता है, हार्ट ऑफ इंडिया भी है, और वो कौन सा है? मध्य प्रदेश। कौन सा है भाई? मध्य प्रदेश को सोया रीजन ऑफ इंडिया के तौर पर जाना जाता है। Good morning, very good morning Sharvari ma'am. अच्छा, बहुत दिन बाद जो है शर्वरी मैम हमारे साथ जुड़ी हैं। ओके <clears throat> चलो नेक्स्ट बढ़ रहे हैं और आज के करंट अफेयर्स एनालिसिस से शुरुआत करते हैं और सबसे पहली न्यूज की तरफ बढ़ते हैं। तो भाई ICICI bank launches Insta FX mobile app to help customers obtain forex prepaid card swiftly. ICICI bank ने ग्राहकों को विदेशी मुद्रा प्रीपेड कार्ड तेजी से प्राप्त करने की मदद करने के लिए इंस्टा एफएक्स नाम का मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। <clears throat> तो ध्यान क्या रखना है कि ICICI bank industrial credit and investment corporation of India ने एक नया मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है जिसका नाम क्या है? इंस्टा एफएक्स। जिसका नाम क्या है? Insta FX। इससे होगा क्या? इससे ये होगा कि विदेशी मुद्रा के लिए एक प्रीपेड कार्ड की तरह क्या करेगा, काम करेगा। अगर किसी ग्राहक को विदेशी मुद्रा चाहिए होगी तो इस प्रीपेड कार्ड के माध्यम से वो आसानी से फॉरेक्स मतलब फॉरेन एक्सचेंज विदेशी मुद्रा को क्या कर सकेगा, प्राप्त कर पाएगा। तो आईसीआईसीआई बैंक ये पहला बैंक बन गया है जिसने ऐसा एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। अगर हम बात करें आईसीआईसीआई बैंक की तो वो ऐसा पहला बैंक भी रहा है देश का जिसने सबसे पहले इंटरनेट बैंकिंग की क्या की थी, शुरुआत की थी। जिसने सबसे पहले इंटरनेट बैंकिंग की शुरुआत की थी। आईसीआईसीआई बैंक एक ऐसा बैंक भी है जिसने सबसे पहले यूनिवर्सल बैंकिंग की शुरुआत भी की थी हमारे देश में, मतलब बहुत सारे फंक्शंस एक साथ परफॉर्म करने की फैसिलिटी भी दी थी। तो आईसीआईसीआई बैंक नो डाउट तेजी से बढ़ता हुआ प्राइवेट सेक्टर बैंक है। अगर हम बात करें तो ये जो आईसीआईसीआई बैंक ने नया मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है इंस्टा एफएक्स, ये किन के लिए है? ये है ऑथोराइज्ड मनी चेंजर्स जो होते हैं, ठीक है, जो ऑथोराइज्ड होते हैं मनी चेंजर्स उनके लिए जो है इसे लॉन्च किया गया है, ताकि जो ऑथोराइज्ड मनी चेंजर्स हैं वो कस्टमर्स की हेल्प कर पाएं और उन्हें आसानी से ICICI bank forex prepaid card क्या कर पाएं, प्रोवाइड कर पाएं। आईसीआईसीआई बैंक ऐसा पहला बैंक बन गया है देश का जिसने ऐसी फैसिलिटी ऑफर करने की बात की है किनको, मनी चेंजर्स को। अब ये मनी चेंजर होता कौन है? मनी चेंजर एक व्यक्ति या फिर एक संस्था होती है जिसका बिजनेस होता है कि वो कॉइन्स को एक्सचेंज करना या करेंसी को एक्सचेंज कराता है। तो मतलब अगर दूसरी कंट्री की किसी के पास करेंसी है तो उसे एक्सचेंज करने का काम कौन करता है, मनी चेंजर। तो ये व्यक्ति भी हो सकता है, ये कोई संस्था भी हो सकती है, ठीक है ना। तो अगर हम बात करें तो ये जो है ऑथराइज्ड मनी चेंजर्स के लिए इसे एनेबल किया गया है। वो बैंक के साथ क्या करेंगे, पार्टनरशिप करेंगे और कस्टमर का केवाईसी डन करवाएंगे, नो your customer की वेरिफिकेशन, सारे डॉक्यूमेंट्स क्या करवाएंगे, वैलिडेट करवाएंगे कस्टमर्स के और उन्हें रियल टाइम बेसिस पर एक ICICI bank forex prepaid card जो है वो लॉन्च कर देंगे, ठीक है ना। तो एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है किसने, आईसीआईसीआई बैंक में। तो 2 दिन के अंदर ही जो है ये prepaid card, forex prepaid card जो है उन्हें क्या हो जाएगा, प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ऐसा कहा गया है। तो अगर मैं बात करूं तो इस इंस्टा एफएक्स मोबाइल एप्लीकेशन में रहेगा क्या क्या, ध्यान से सुनना। मनी चेंजर्स जो है वो कस्टमर्स के परमानेंट अकाउंट नंबर पैन को नेशनल सिक्योरिटी डिपॉजिटरी लिमिटेड के साथ मिलकर वेरीफाई करवाएंगे, ठीक है। मनी चेंजर्स जो रहेंगे वो कस्टमर के पासपोर्ट को वेरीफाई करेंगे मशीन रीडेबल जोन कोड से और उनकी जो है लाइव फोटो ले लेंगे। मतलब ये जो ऐप है ये सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड कर रहा है। ये जो ICICI bank forex prepaid card रहेगा ये किसी भी मनी एक्सचेंजर आउटलेट से आप पा सकते हो या फिर एयरपोर्ट्स जो होते हैं कंट्रीज में वहां से भी ये प्रीपेड कार्ड आसानी से मिल सकता है, ठीक है। तो इंस्टा एफएक्स नाम का एप्लीकेशन है जिसमें मनी चेंजर भी काम कर पाएगा, तो मनी चेंजर के थ्रू ही ये सारे काम कस्टमर्स को अवेलेबल रहेंगे। अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट न्यूज की तो आईसीआईसीआई बैंक ने दिसंबर 2020 में 7 दिसंबर को एक आई मोबाइल पे ऐप भी लॉन्च किया था, अगर याद होगा। तो अभी इंस्टा एफएक्स ऐप लॉन्च किया है, इससे पहले आई मोबाइल पे ऐप भी लॉन्च किया था जिसमें वो पेमेंट और बैंकिंग सर्विसेज दे रहा था सारे के सारे कस्टमर्स को, ठीक है, जिसमें वो पेमेंट और बैंकिंग सर्विसेज दे रहा था सारे के सारे कस्टमर्स को। मतलब किसी भी बैंक का अगर वो कस्टमर होगा तो इस ऐप का इस्तेमाल वो कर पाएगा। तो आईपे जो है वो भी first of its kind app रहा था जो सारे बैंक के कस्टमर्स को आसानी से पेमेंट और बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड करने वाला रहा था। अगर मैं बात करूं आईसीआईसीआई बैंक की तो आईसीआईसीआई बैंक को 1955 में बनाने की जो है प्रोग्राम को स्टार्ट किया गया था। ये इनिशिएटिव था वर्ल्ड बैंक का, भारत सरकार का और इंडियन इंडस्ट्रीज के रिप्रेजेंटेटिव्स का। तो फाइनली फिर 1994 में जो है आईसीआईसीआई बैंक ने as a private sector bank काम करना चालू किया। हेडक्वार्टर कहाँ पर लोकेटेड है? मुंबई में लोकेटेड है। भाई फुल फॉर्म सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, Industrial Credit and Investment Corporation of India. MD और सीईओ का नाम क्या है? संदीप बख्शी जी हैं। और टैगलाइन क्या है? हम है ना ख्याल आपका। ये है आईसीआईसीआई बैंक की क्या टैगलाइन। तो आईसीआईसीआई बैंक इंपॉर्टेंट रहेगा कैसे कैसे? सबसे पहला यूनिवर्सल बैंकिंग प्रोवाइड करने वाला बैंक, सबसे पहला इंटरनेट बैंकिंग प्रोवाइड करने वाला बैंक, इंस्टा एफएक्स नाम का ऐप लॉन्च करने के लिए, फॉरेक्स करेंसी को एक्सचेंज करने के लिए इंस्टा एफएक्स नाम का मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया। आई मोबाइल पे नाम का ऐप लॉन्च किया जिसमें किसी भी बैंक के कस्टमर्स जो हैं सारी फैसिलिटीज ले पाएंगे, ठीक है। मतलब सिर्फ आईसीआईसीआई बैंक के कस्टमर्स ये काम नहीं कर पाएंगे। तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट न्यूज आती रहती है किसके बारे में? आईसीआईसीआई बैंक के बारे में। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं और आज के the Hindu, Indian express और ऑल इंडिया रेडियो की कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं। और सबसे पहले भाई इंडियन एयरफोर्स एयरफोर्स और फ्रांस की स्पेस फोर्स ने दोनों ने मिलकर 5 दिन का डेजर्ट नाइट 2021 अभ्यास जो है वो कमेंस किया है। कहाँ पर? जोधपुर एयरफोर्स स्टेशन में। तो ध्यान रखना है कि इंडियन एयरफोर्स और स्पेस फोर्स ऑफ फ्रांस ने मिलकर डेजर्ट नाइट 2021 नाम का क्या किया है? युद्ध अभ्यास किया है। अगर हम बात करें कहाँ पर? जोधपुर एयरफोर्स स्टेशन में। अब मुझे एक बात बताओ, इंडिया फ्रांस के साथ और कौन कौन सी एक्सरसाइजेस करती है? इंडिया फ्रांस के साथ और कौन कौन सी एक्सरसाइजेस करती है और कौन कौन से अभ्यास होते हैं? तो और कौन कौन सी डिफेंस एक्सरसाइजेस होती है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। डिफेंस एक्सरसाइजेस और कौन कौन सी होती हैं फ्रांस के साथ? ये तो है डेजर्ट नाइट 2021 नाम का युद्धाभ्यास, ठीक है। ये 5 दिन की ज्वाइंट एक्सरसाइज चली थी जोधपुर एयरफोर्स स्टेशन पर, जोधपुर एयरफोर्स स्टेशन पर, ठीक है। राफेल चेक करने के लिए, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अब बता दो फ्रांस के साथ और कौन कौन सी जो है एक्सरसाइज होती है इंडिया की? <clears throat> फ्रांस के साथ और कौन कौन सी एक्सरसाइज होती है इंडिया की? ओके, हम है ना ख्याल आपका, बिल्कुल। जल्दी से बता दो फ्रांस के साथ और कौन कौन सी एक्सरसाइज होती है भाई इंडिया की? फ्रांस के साथ और कोई एक्सरसाइज सुनी है क्या इंडिया की? रशिया के साथ तो सुनी होगी, फ्रांस के साथ और कौन कौन सी एक्सरसाइज सुनी है इंडिया की और कौन कौन से युद्धाभ्यास होते हैं? बिल्कुल सही, शक्ति आ गया है, शक्ति आ गया है, शक्ति फ्रांस के साथ होती है। इसके अलावा और कोई एक्सरसाइज जो फ्रांस के साथ होती है? शक्ति हो गई। गरुड़ शक्ति किसके साथ होती है भाई? शक्ति हो गई फ्रांस के साथ। गरुड़ शक्ति किसके साथ होती है भाई? गरुड़ शक्ति नहीं होती, ठीक है। गरुड़ शक्ति किसके साथ होती है? इंडोनेशिया के साथ होती है भाई। गरुड़ शक्ति किसके साथ होती है? इंडोनेशिया के साथ होती है। और कोई एक्सरसाइज याद आ रही है जो फ्रांस के साथ इंडिया कंडक्ट करती है शक्ति के अलावा? ठीक है, शक्ति के अलावा कोई एक्सरसाइज याद आ रही है? नहीं। शक्ति है और कौन सी कर रही है? डेजर्ट नाइट 2021। तो डेजर्ट नाइट नाम की जो है पहली एक्सरसाइज हुई है नेवी के साथ, बिल्कुल। नेक्स्ट बात कर रहे हैं, ओके भाई जिसका भी बर्थडे है wish you a very happy birthday. चलो नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन, अगली जो है न्यूज की तरफ। अगली न्यूज आ रही है स्क्रीन पर। <clears throat> प्रधानमंत्री मोदी जी ने 2500 करोड़ रुपए जो है रिलीज किया है 6 लाख बेनिफिशरीज को यूपी में। 6 लाख बेनिफिशरीज को यूपी में किस योजना के तहत? प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत जो है ये अमाउंट दिया गया है। कितना अमाउंट दिया गया है? 2500 करोड़ रुपए 6 लाख बेनिफिशरीज को दिया गया है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत। अब बताना पड़ेगा कमेंट बॉक्स में लिखकर कि प्रधानमंत्री आवास योजना की शुरुआत जो है कब की गई थी मोदी सरकार के द्वारा।
प्रधानमंत्री आवास योजना की शुरुआत कब की गई थी? इसी का पहला नाम इंदिरा आवास योजना हुआ करता था, राजीव आवास योजना हुआ, रे हुआ, फिर मोदी सरकार आई तो इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया, प्रधानमंत्री आवास योजना कर दिया गया। मोदी सरकार के आने के बाद सारी योजनाओं के नाम बदलकर या तो प्राइम मिनिस्टर कर दिए गए या तो नेशनल कर दिए गए थे। तो प्रधानमंत्री आवास योजना की बात करें अगर हम, तो 2015 में प्रधानमंत्री आवास योजना की क्या की गई थी, शुरुआत की गई थी। अब मोदी जी ने जो है 2500 करोड़ रुपए और दिए हैं 6 लाख बेनिफिशरीज को, कहां पर, यूपी में प्रोवाइड किए गए हैं, ताकि वहां के लोगों का, ठीक है, रहन सहन क्या हो सके, बढ़ सके, और वो लोग जो बुरे बुरे घरों में रहते थे, ठीक है, बहुत खराब घरों में जो बारिशों में टपकने लग जाते थे, तो उससे उन्हें क्या मिल पाए, निजात मिल पाए। अगर हम बात करें तो भारत सरकार का टारगेट था प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत हर एक गरीब को घर देना 75 इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस के कंप्लीशन पर, ठीक है ना। तो 75 इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस के कंप्लीशन के पहले पहले जो है प्रधानमंत्री आवास योजना का टारगेट था कि हर एक गरीब को क्या प्रोवाइड करना, घर प्रोवाइड करना। तो ये एक इंपॉर्टेंट योजना रही भारत सरकार की, जिसमें बहुत सारे घर जो है बनाए गए। नेशनल हाउसिंग बैंक ने भी इसमें जो है खूब अच्छा रोल अदा किया था। यस, नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। तो भाई पहला कंसाइनमेंट जो है वो पहुंच चुका है कोविड-19 वैक्सीन्स का, कहां पर, भूटान और मालदीव्स में। कहां पर पहुंच चुका है, भूटान और मालदीव्स में। अगर मैं बात करूं तो आसपास के पड़ोसी देशों में तेजी से कंसाइनमेंट पहुंच रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान अभी भी अड़ा हुआ है। कल ही जो है मीडिया में खूब नाम आ रहा था पाकिस्तान का, ठीक है, कि पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल झुकने को तैयार नहीं है, बल्कि ये कहा गया था पाकिस्तान में कि जो है और क्या बनाई जा रही थी, कब्रें बनाई जा रही थी, जिसमें ये कहा गया था कि और भी लोगों की अभी जानें जानी हैं, ठीक है ना। तो अगर मैं बात करूं तो पाकिस्तान बिल्कुल झुकने को तैयार नहीं है और कोविड-19 की वैक्सीन फाइनली पहुंच चुकी है कहां पर, भूटान और मालदीव में। तो भूटान के फॉरेन मिनिस्टर टांगजिन डोरजी जो है उन्होंने एक्सप्रेस किया है अपना ग्रैटिट्यूड इंडिया के प्रति। 1,50,000 डोजेस जो है कोविशील्ड वैक्सीन के जो डेवलप किए गए हैं Serum Institute of India Pune के, वो पहुंच चुके हैं कहां पर, भूटान की बात करें। और अगर हम बात करें मालदीव के फॉरेन मिनिस्टर अब्दुल्ला शाहिद ने भी जो है रिसीव कर लिए हैं कितने, 1 लाख डोजेस। तो 1,50,000 डोजेस जो है कोविशील्ड के पहुंच चुके हैं कहां पर, भूटान में, और 1 lakh doses Serum Institute of India के द्वारा बनाए गए कोविशील्ड के पहुंच चुके हैं कहां पर, मालदीव में। अब जो है हम देख पा रहे हैं स्क्रीन पर ये कंसाइनमेंट जो है तेजी से पहुंचते जा रहे हैं और इसके अलावा बांग्लादेश को तो 2 million doses as a gift के तौर पर दिए ही गए हैं इंडिया के द्वारा, बाकी कंसाइनमेंट जो है वो पैसों से दिया जा रहा है। तो भाई ये बहुत ही अच्छी खबर है कि इतना ज़्यादा जो है एक्सपोर्ट क्या हो जाएगा, इससे बढ़ जाएगा और खूब जो है इकोनॉमी को डेवलप करने में सरकार के पास क्या आएगा, पैसा आएगा। ठीक है, ये जो पूरा इनिशिएटिव है ये किसका है, ये वैक्सीन मैत्री इनिशिएटिव है। कौन सा इनिशिएटिव है, कौन सा कैंपेन चल रहा है, वैक्सीन मैत्री इनिशिएटिव है, जिसमें अपने नेबरिंग कंट्रीज को, पार्टनर कंट्रीज को, पड़ोसी राज्यों को सरकार क्या पहुंचा रही है, कोविड-19 की वैक्सीन पहुंचा रही है। तो कौन सा इनिशिएटिव, कौन सा प्रोग्राम चल रहा है, तो वैक्सीन मैत्री इनिशिएटिव चल रहा है ये। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। तो आज जो है 18वां कॉन्वोकेशन है, दीक्षांत समारोह है तेजपुर यूनिवर्सिटी का, जिसे मोदी जी 10:30 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू क्या करने वाले हैं, एड्रेस करने वाले हैं। तो 18 कॉन्वोकेशन सेरेमनी है, दीक्षांत समारोह है तेजपुर यूनिवर्सिटी का, जिसमें मोदी जी वर्चुअल माध्यम के थ्रू क्या रहेंगे, शामिल रहेंगे। और 2020 के जो है पास आउट स्टूडेंट्स को क्या प्रोवाइड की जाएगी, डिग्रीज प्रोवाइड की जाएंगी। तो मोदी जी वर्चुअल माध्यम के थ्रू कनेक्टेड रहेंगे। इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट ये है कि तेजपुर यूनिवर्सिटी कहाँ पर लोकेटेड है, तो ध्यान रखना तेजपुर यूनिवर्सिटी जो है वो कहाँ की यूनिवर्सिटी है, असम की यूनिवर्सिटी है। कहाँ की यूनिवर्सिटी है, असम की यूनिवर्सिटी है। इस कॉन्वोकेशन सेरेमनी की बात करें तो पीएचडी स्कॉलर्स, गोल्ड मेडलिस्ट जो है अपनी डिग्रीज को क्या करेंगे, रिसीव करेंगे। तो मोदी जी बिल्कुल जो है मौजूद रहेंगे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से। ठीक, नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। तो 3 दिन पोर्ट्स रिव्यू मीटिंग हुई है, चिंतक बैठक। ठीक है, अगर मैं बात करूं तो पोर्ट्स जो है, पोर्ट्स को, बंदरगाहों को कैसे सुरक्षित रखा जा सके, इसके अलावा पोर्ट्स में कैसे ट्रांसपोर्टेशन हो, ये सब के लिए चिंतक बैठक जो हुई है वो हुई है कहाँ पर, गुजरात में होगी। कब से, 21 जनवरी से लेकर 23 जनवरी तक। तो 3 दिन की चिंतक बैठक होगी। अगर हम बात करें ये जो रिव्यू मीटिंग होनी है ये कौन कंडक्ट कराएगा, तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो मनसुख मांडविया जी को, जिनके पास कौन सा मंत्रालय है, ministry of ports shipping and waterways. ठीक है, पोर्ट्स, बंदरगाह, शिप्स और वाटरवेज मंत्रालय है किसके पास, मनसुख मांडविया जी के पास। और ये जो है अध्यक्षता करेंगे 3 दिन की चिंतक बैठक का। ये जो चिंतक बैठक रहेगी ये नए आइडियाज को एक्सप्लोर करने के बारे में बात करेगी कि कैसे कैसे जो है पोर्ट्स को, शिपिंग इंडस्ट्रीज को बढ़ाया जा सके और इंटरनेशनल जो आर्बिट्रेशंस रहते हैं, मतलब इंटरनेशनल जो डिस्प्यूट्स होते हैं शिपिंग से रिलेटेड, वाटरवेज ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड, पोर्ट से रिलेटेड, तो उसे कैसे निपटाया जा सके इस पर भी क्या होगी, बातचीत की जाएगी। तो इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर हम बात करें वाटरवेज में, शिपिंग में, जब भी कंसाइनमेंट्स जाते हैं एक कंट्री से दूसरी कंट्रीज में तो हम देखते हैं कि आर्बिट्रेशन डिस्प्यूट्स भी आते हैं, बीच में लूट भी लिए जाते हैं कंसाइनमेंट्स। ठीक है, तो इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन जो होते हैं, डिस्प्यूट्स होते हैं, उन्हें कैसे जो है इश्यूज को कैसे रिजॉल्व किया जा सके उसके लिए भी ये चिंतक बैठक जो है वो पूरी तरीके से कंडक्ट की जा रही है। अगर हम बात करें तो सरोद नाम का एक प्रोग्राम चलता है इसी मिनिस्ट्री का, ministry of ports shipping and waterways. हाल ही में सितंबर में अगर याद होगा तो सरोद पोर्ट्स नाम का एक प्रोग्राम निकाला गया था। इसका फुल फॉर्म क्या था? Society for affordable redressal of disputes ports. ठीक है, ये एक मैकेनिज्म था, डिस्प्यूट रिड्रेसल मैकेनिज्म था कि जब कंट्रीज के बीच में विवाद होते हैं किससे रिलेटेड, पोर्ट से रिलेटेड, बंदरगाहों से रिलेटेड, तो उसको कैसे टाइमली रिजॉल्व किया जा सके उस पर जो है ये एक प्रोग्राम चलाया गया था, एक लॉन्च किया गया था डिस्प्यूट रेजोल्यूशन सिस्टम, जिसका नाम क्या था, सरोद पोर्ट्स नाम था।
जिसका फुल फॉर्म था society for affordable redressal of disputes force. तो हम देखते हैं कि मैरीटाइम सेक्टर में, मतलब पनडुब्बी, शिपिंग, इन सारे सेक्टर्स में कंट्री के बीच में खूब विवाद चलते रहते हैं, तो उसे कैसे रिजॉल्व किया जा सके उसके लिए सरोद पोर्ट्स नाम का एक जो है डिस्प्यूट रिड्रेसल मैकेनिज्म भी बनाया गया था और वो भी शामिल रहेगा क्या इस चिंतक बैठक में। तो ध्यान रखना है कि चिंतक बैठक जो है ये 3 दिवसीय बैठक है, किस मंत्रालय की? Ministry of ports shipping and waterways मंत्रालय की ये जो है बैठक है। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। तो रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवेज मिनिस्ट्री और मिनिस्टर कौन है? नितिन गडकरी जी। इसने डीआरडीओ के साथ एक एमओयू अग्रीमेंट पर साइन किया है जिसमें रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवेज मंत्रालय जो है टेक्निकल एक्सचेंज करेगा सस्टेनेबल जियो हैजार्ड मैनेजमेंट का। अब ये न्यूज में है क्या? अगर हम बात करें रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवेज मिनिस्ट्री ने, हमने ये तो कह दिया कि एमओयू साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन की है, किसके साथ? डीआरडीओ के साथ। इस मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग में ये कहा गया है कि डीआरडीओ और ट्रांसपोर्ट मंत्रालय मिलकर क्या काम करेगा, आपस में टेक्निकल एक्सचेंज करेगा और आपस में कोऑपरेशन बनाने की कोशिश करेगा। किस चीज में जो है कोऑपरेशन बनाने की बात की जा रही है, तो वेदर कनेक्टिविटी, स्नो बाउंड जो एरियाज होते हैं, ठीक है, जहां पर बहुत ज्यादा स्नोफॉल होती है वहां पर ट्रांसपोर्ट जो है और रोड जो है वो नहीं बना पाते। इस वजह से डीआरडीओ को क्या होती है, दिक्कत होती है, क्योंकि डीआरडीओ बहुत सारे डिफेंस इक्विपमेंट्स उसे पहुंचाने होते हैं। इस वजह से दोनों मिलकर काम करेंगे जिसमें वेदर कनेक्टिविटी रोड्स प्रोवाइड की जाए, ठीक है, जिससे डीआरडीओ अपने शिपमेंट्स को <clears throat> आसानी से क्या कर सके, पहुंचा सके। तो DRDO defence research development organisation को बहुत सारे जो है स्नो बाउंड एरियाज में अपने इक्विपमेंट्स को पहुंचाना होता है और रोड्स ना होने की वजह से, नेशनल हाईवेज ना होने की वजह से उसे क्या होती है, दिक्कत होती है। तो ये कहा गया है कि जो एडवर्स इफेक्ट्स हो जाते हैं लैंडस्लाइड्स के, ठीक है, जो पूरी की पूरे जो है लैंडस्लाइड होता है, इसके अलावा अगर हम बात करें एवलांचेस आ जाते हैं, अर्थक्वेक्स की वजह से क्या होती है, रोड जाम हो जाती है। इसके अलावा और भी कोई नेचुरल कैलामिटी, इमरजेंसी सिचुएशन आ जाती है जिस वजह से डीआरडीओ जो है वो क्या नहीं कर पाता, इक्विपमेंट्स को भेज नहीं पाता है। इस वजह से दोनों ने अग्रीमेंट साइन किया है कि दोनों मिलकर जो है टेक्निकल एक्सचेंज में भी मदद करेंगे एक दूसरे की। इसके अलावा ऐसी कोई भी आपदा आने वाली होगी तो आपस में जो है क्या करेंगे, मिलकर क्या करेंगे, काम करेंगे और कोऑपरेशन बनाने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें नेक्स्ट न्यूज की, तो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने वर्चुअल मीटिंग की है सिंगापुर के डिफेंस मिनिस्टर के साथ, जिनका नाम क्या है, डॉक्टर निंग यांग हिन, ठीक है ना। इनके साथ जो है क्या की है, सिंगापुर के डिफेंस मिनिस्टर के साथ राजनाथ सिंह ने एक वर्चुअल मीटिंग अटेंड की है। ये जो वर्चुअल मीटिंग अटेंड हुई है इसमें दोनों कंट्रीज ने मिलकर दोनों कंट्रीज ने मिलकर ये कहा है कि ये दोनों मिलकर डिफेंस टेक्नोलॉजी में एक दूसरे की क्या करेंगी, मदद करेंगी। डिफेंस टेक्नोलॉजी में एक दूसरे की मदद करेंगी। दोनों कंट्रीज के बीच में अग्रीमेंट पर भी साइन हुआ है। और कौन सा अग्रीमेंट साइन हुआ है? इंडिया और सिंगापुर के बीच में, जिसमें दोनों ने एक अग्रीमेंट साइन किया है submarine rescue support and cooperation between Indian Navy and the Republic of Singapore Navy. तो दोनों कंट्रीज के नेवी के बीच में अग्रीमेंट साइन हुआ है जिसमें रेस्क्यू ऑपरेशंस चलाए जाएंगे, सबमरीन रेस्क्यू सपोर्ट देगी। जो पनडुब्बियां क्या हो जाती है, डूब जाती हैं या फिर खो जाती हैं, तो सबमरीन रेस्क्यू में क्या करेगी, एक दूसरे की मदद करेगी। ऐसा अग्रीमेंट साइन हुआ है इंडियन नेवी और रिपब्लिक ऑफ सिंगापुर नेवी के बीच में। तो वर्चुअल मीटिंग अटेंड की गई है राजनाथ सिंह जी के द्वारा सिंगापुर के डिफेंस मिनिस्टर के साथ। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। तो बांग्लादेश ने ये कहा है कि वो फ्री कोविड-19 वैक्सीन जो है बांटेगा अपने देश के युवाओं को, अपने देश के किनको, अडल्ट्स को। ठीक है, इंडिया ने जो है already 2 million doses free of cost दिए हैं एज अ गिफ्ट के तौर पर वैक्सीन मैत्री इनिशिएटिव के तहत, किसको, बांग्लादेश को। और बांग्लादेश तो है अपने युवाओं को, अडल्ट्स को फ्री कोविड-19 वैक्सीन प्रोवाइड करेगा। भाई हमारे देश में भी युवाओं को फ्री में जो है वो प्रोवाइड नहीं की जा रही, लेकिन बांग्लादेश ने ये कह दिया कि वो फ्री में प्रोवाइड करेगा क्योंकि उसे 2 मिलियन डोजेस जो है फ्री में भी मिले हैं, किससे, इंडिया से। इसके अलावा 30 मिलियन डोजेस जो है वो परचेस किए हैं बांग्लादेश ने इंडिया से, जो आने वाले 6 महीने में पहुंच जाएंगे। तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की तो भाई वाह वाह ही हो गई है। अगर मैं बात करूं तो बांग्लादेश की जो बेक्सिमो फार्मास्यूटिकल कंपनी है उसने SII मतलब सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के साथ क्या साइन किया है, अग्रीमेंट साइन किया है। आने वाले 6 महीने में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की कोविशील्ड वैक्सीन के 30 मिलियन डोसेस पहुंच जाएंगे, कहां पर, बांग्लादेश में पहुंच जाएंगे। नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगली न्यूज की। तो कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है investment of over ₹5200 crore for 850 megawatt hydro power project in Jammu and Kashmir. तो भारत सरकार ने ये पूरी तरीके से अप्रूवल दे दिया है कि 5200 करोड़ का हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, मतलब पानी से इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने वाला प्रोजेक्ट, 850 मेगावाट का ये प्रोजेक्ट है, वो कहाँ पर शुरू किया जाएगा, जम्मू एंड कश्मीर में। ठीक है, और जम्मू एंड कश्मीर में कौन से हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट में, तो जम्मू एंड कश्मीर के रतले हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के तौर पर ये अमाउंट दिया गया है। तो ध्यान रखना, रतले हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट कहाँ पर लोकेटेड है, जम्मू एंड कश्मीर में लोकेटेड है। किस रिवर पर बना हुआ है, चेनाब रिवर पर बना हुआ है, किश्तवाड़ में, जम्मू एंड कश्मीर में। तो याद है ना, किश्तवाड़ नेशनल पार्क भी कहाँ पर लोकेटेड है, जम्मू एंड कश्मीर में लोकेटेड है। तो 5200 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट को हरी झंडी दिखा दी है, जिसमें 850 मेगावाट पानी से इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट किया जाएगा जम्मू एंड कश्मीर में। रतले हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट की बात करें तो वहां पर ये प्रोजेक्ट जो है वो पूरी तरीके से क्या किया जाएगा, स्टार्ट किया जाएगा। तो 60 महीने के अंदर जो है ये पूरी तरीके से तैयार हो जाना चाहिए, ऐसा कहा गया है, जिसमें बहुत सारे लोगों को डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज भी मिलेगी। तो नो डाउट अब जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख का सरकार बहुत तेजी से क्या करने वाली है, डेवलपमेंट करने वाली है, विकास करने वाली है। यस, नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। तो भाई आप स्क्रीन पर बड़ी ही इंटरेस्टिंग सी इमेज देख पा रहे हो, जहां पर जो बिडेन जो है वो कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे हैं किसको, कमला हैरिस को, ठीक है ना। तो फाइनली जो है ओथ सेरेमनी कंप्लीट हो गई है, फर्स्ट वुमेन वाइस प्रेसिडेंट बन गई है यूएसए की कमला हैरिस, और बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो है स्टेटमेंट भी दिए हैं जो बिडेन ने। इसके अलावा प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी यहाँ से कॉन्ग्रेचुलेशंस भेजा किसे, जो बिडेन को। तो बड़ी इंटरेस्टिंग सी इमेज जो है देखने को मिल रही है। अब जो है देखने वाली बात रहेगी कि इंडिया के रिलेशंस जो है कैसे मेंटेन रहते हैं यूएसए के साथ, क्या क्या चीजें जो है वो अगर हम बात करें तो देखी जाएगी कैसे कैसे आगे जो है ट्रेड में मदद मिलती है। Past president Barack Obama, George Bush, Bill Clinton, उनके जो है स्पाउसेस सब के सब जो है थे मौजूद थे इस ओथ सेरेमनी में। तो फाइनली 20 जनवरी को ओथ सेरेमनी हो गई है और जो बिडेन 46 प्रेसिडेंट बन गए हैं कहाँ के, यूएसए के, और सबसे पहली महिला वाइस प्रेसिडेंट बन गई है कमला हैरिस, जो बिलोंग करती है तमिलनाडु से, कहीं ना कहीं तो इंडियन अमेरिकन है बिल्कुल, ठीक है। चलो, तो बड़ी इंटरेस्टिंग सी इमेज मुझे देखने को मिली न्यूज़पेपर में, इसलिए मैंने इसे क्या किया, पेश किया। पहले भी जो है बड़ी इंटरेस्टिंग सी इमेज आई थी जब दोनों विजयी घोषित हुए थे। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगली न्यूज़ की तरफ। तो नीति आयोग ने second edition of India innovation index क्या किया है, लॉन्च किया है। तो भाई 20 जनवरी को हमने कल ही पढ़ लिया था कि लॉन्चिंग होनी थी। तो इंडिया इनोवेशन इंडेक्स कौन सा स्टेट, कौन सी यूनियन टेरिटरी जो है कितने इनोवेटिव आइडियाज लेकर आती है, नए आइडियाज लेकर आती है, उस पर नीति आयोग ने दूसरा एडिशन जो है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स का वो क्या कर दिया है, लॉन्च कर दिया है 20 जनवरी को, जिसमें कॉम्पिटिटिवनेस जो है बताई जाती है कि कौन सा स्टेट, कौन सी यूनियन टेरिटरी कितनी कॉम्पिटिटिव है, कितने अच्छे तरीके से वो परफॉर्म कर रही है। अगर मैं बात करूं तो ये जो इनोवेशन इंडेक्स की रैंकिंग निकल कर आती है ये 5 पैरामीटर्स पर निकाली जाती है। सबसे पहला ह्यूमन कैपिटल, <clears throat> वहां पर लोगों के पास जो है भाई कितनी पूंजी है, इन्वेस्टमेंट कितना कर रहा है, नॉलेज वर्कर्स कितने हैं, बिजनेस एनवायरनमेंट कैसा है, सेफ्टी और लीगल एनवायरनमेंट कैसा है। इसके अलावा 2 परफॉर्मेंस पैरामीटर्स होते हैं, नॉलेज आउटपुट और नॉलेज डिफ्यूजन, मतलब कैसे जो है नॉलेज को आउटपुट दिया जाता है, बाहर निकाला जाता है स्टेट्स के द्वारा, और नॉलेज को कैसे लोगों तक पहुंचाया जाता है, डिफ्यूज भी किया जाता है। तो ये 5 parameters, human capital, investment, knowledge worker, business environment, safety and legal environment कैसा है राज्यों और यूनियन टेरिटरी में, और 2 परफॉर्मेंस पैरामीटर्स रहते हैं, नॉलेज आउटपुट और नॉलेज डिफ्यूजन। इन सारे पैरामीटर्स पर स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को रैंकिंग दी जाती है नीति आयोग के द्वारा। तो टॉप के स्टेट ने कर लिया है भाई, फिर से जो है किसने टॉप किया है? कर्नाटका ने। तो कर्नाटका ने नीति आयोग के इनोवेशन इंडेक्स में टॉप किया है। इनोवेशन इंडेक्स में क्या कर लिया है? टॉप कर लिया है। किसने? कर्नाटका ने। इसके अलावा अगर हम बात करें तो दूसरे नंबर पर रहा कौन? महाराष्ट्र, ठीक है, दूसरे नंबर पर रहा महाराष्ट्र। और तीसरे नंबर की बात करें तो तीसरे नंबर पर रहा कौन सा? तमिलनाडु, ठीक है ना, ठीक है, तीसरे नंबर पर रहा कौन सा? तमिलनाडु रहा। अगर हम बात करें तो कौन कौन से स्टेट जो है वो टॉप पर रहे, तो तेलंगाना, केरला, हरियाणा, आंध्र प्रदेश, गुजरात, उत्तर प्रदेश, पंजाब, ठीक है, ये सब जो है टॉप 10 में मौजूद रहे। तो कर्नाटका ने अपनी लीडरशिप पोजीशन को रिटेन करते हुए, बनाते हुए इस नीति आयोग के इनोवेशन इंडेक्स में क्या किया है? टॉप किया है, फॉलोड बाय महाराष्ट्र, ठीक है, जिस जो है पीछे किया है जिसने किसको? तमिलनाडु को, जिसने पीछे किया है किसको? तमिलनाडु को। चलो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यूनियन टेरिटरी के केस में केंद्र शासित प्रदेशों में किसने टॉप किया है इस इनोवेशन इंडेक्स में नीति आयोग के? तो दिल्ली ने क्या किया है? यहाँ पर टॉप किया है। किसने टॉप किया है? दिल्ली ने टॉप किया है। और नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में और हिली स्टेट्स में, पूर्वोत्तर राज्यों में और हिली स्टेट्स में किसने टॉप किया है भाई? हिमाचल प्रदेश ने टॉप किया है। किसने टॉप किया है? हिमाचल प्रदेश ने टॉप किया है। तो ये कंटिन्यूअस इवैल्यूएशन रहता है नीति आयोग का, जो स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को वो वॉच करती रहती हैं कि किस तरीके से गवर्नमेंट की पॉलिसीज जो है उन्हें पहुंचाया जा रहा है लोगों तक, किस तरीके से इनोवेशन किया जा रहा है, इसके अलावा जो है कितनी आसानी से वहां पर जो है ईज ऑफ बिजनेस है, आसानी से फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ रहा है। तो इन सारे के सारे पैरामीटर्स पर इनोवेशन इंडेक्स में स्टेट्स को और यूनियन टेरिटरी को क्या मिलती है? रैंकिंग मिलती है। और फाइनली नीति आयोग के वाइस चेयरमैन राजीव कुमार ने स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को ऐसा मुकाम हासिल करने के लिए कॉन्ग्रेचुलेशंस कहा है। ठीक, झारखंड, छत्तीसगढ़, बिहार जो है सबसे नीचे रहे हैं। ठीक है, झारखंड, छत्तीसगढ़ और बिहार के बारे में बात करें तो ये सबसे नीचे रहे हैं। कर्नाटका ने फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी बहुत ज्यादा जो है अचीव किया है। ठीक है, बहुत ज्यादा फॉरेनर्स जो है उन्होंने क्या किया, इन्वेस्टमेंट किया है और कर्नाटका ने क्या कर लिया है, इस इंडेक्स में टॉप किया है, ध्यान रखना। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हमने ये बात कर ली है कि इंडिया ने 2 कंट्रीज में वैक्सीन पहुंचाई है, ध्यान रखना। 1,50,000 डोजेस का कंसाइनमेंट भूटान पहुंचा है और 1 लाख डोजेस का कंसाइनमेंट जो है मालदीव की राजधानी माले पहुंचा है। आप स्क्रीन पर जो देख पा रहे हो ये है क्या, Velana international airport. Velana international airport जो लोकेटेड है कहाँ पर, माले मतलब मालदीव में। भाई याद रखना वेलेना इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है हवाई अड्डा, ये कहाँ पर लोकेटेड है, तो माले मालदीव का हवाई अड्डा है, ठीक है ना। तो इंपॉर्टेंट रहेगा ये वेलेना इंटरनेशनल एयरपोर्ट क्योंकि न्यूज में ये बहुत बना रहा है, सारे कंसाइनमेंट जो है वो यहीं पहुंच रहे हैं। नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगली न्यूज की तरफ, तो भाई गुजरात ने ये कहा है कि जो ड्रैगन फ्रूट रहता है, भाई एक फ्रूट रहता है, ड्रैगन फ्रूट रहता है, ठीक है, उसका जो है नाम बदलकर क्या किया जाएगा, कमलम किया जाएगा। ठीक है, जो ड्रैगन फ्रूट है उसका नाम बदलकर क्या कर दिया जाएगा, कमलम कर दिया जाएगा। ऐसा कहा है किसने, गुजरात सरकार ने। वो ऐसा क्यों कहा है, क्योंकि ये कहा गया है कि ये जो ड्रैगन फ्रूट प्लांट आप देख पा रहे हो स्क्रीन पर, ठीक है, चीफ मिनिस्टर विजय रूपानी जी के हिसाब से ये जो फ्रूट का आउटर शेप रहता है, जो बाहरी हिस्सा रहता है, वो लोटस की तरह दिखता है, जो इलेक्शन सिंबल भी है किसका, बीजेपी का। तो मतलब लिमिट हो गई, कहाँ का कहाँ क्या लगा लिया, लॉजिक लगा लिया। ये जो बाहर का इसका हिस्सा रहता है ये लोटस की तरह दिखता है, कमल की तरह दिखता है, और जिस वजह से इस ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर क्या करने की बात की गई है, कमलम बात करी गई है कि इस ड्रैगन फ्रूट का नाम बदल देगा। अब अगर हम बात करें गुजरात की, तो हाल ही में जो है गुजरात के chief minister horticulture development mission की लॉन्चिंग करने के लिए पहुंचे थे। ठीक है, हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट मिशन लॉन्च किया था किसने, गुजरात में, और उसी में जो है ये डिसीजन लिया गया है। और उसी में क्या किया गया है, डिसीजन लिया गया है कि जो ड्रैगन फ्रूट होता है इसका नाम बदलकर क्या कर दिया जाएगा, कमलम कर दिया जाएगा। ठीक है ना। <clears throat> Okay, चलो नेक्स्ट बात कर रहे हैं ड्रैगन फ्रूट। रश्मिता मैम, जैसे कीवी होता है ना, वैसे ही एक फ्रूट होता है, ठीक है ना, एक फल होता है जिसे जो है मार्केट में अवेलेबल रहता है, जिसे छील कर क्या किया जाता है, खाया जाता है। तो एक ड्रैगन फ्रूट होता है, जैसे कीवी होती है ना, वैसे ही ड्रैगन फ्रूट भी होता है। आप खा सकते हो भाई, बहुत महंगा आता है लेकिन वो ड्रैगन फ्रूट, ठीक है, अजीब सा दिखता है, बड़ा टाइप का दिखता है, खराब सा दिखता है, लेकिन बहुत ही हेल्दी होता है और बहुत ही टेस्टी होता है। ठीक है, तो ड्रैगन फ्रूट होता है। चलो अच्छा, ड्रैगन फ्रूट जो है, चलो ठीक है, रहने दो। ओके, चलो नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। तो आज की जो न्यूज थी वो इतनी ही थी। अब जल्दी से बता दो कि सब लोग जो है एमसीक्यू के लिए रेडी हो कि नहीं। और उससे पहले एक बात बता दो, 24 जनवरी 2021, मतलब 24 जनवरी मतलब कब, संडे को, रविवार को सुबह 6:30 बजे पीओ मेंस के लिए जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं वो हम सब लेकर आने वाले हैं। तो जितने भी कैंडिडेट्स आप में से ऐसे हैं और आपके दोस्त भाई जो भी हो जिन्होंने प्री क्वालिफाई किया है, चाहे आईबीपीएस पीओ का हो, चाहे एसबीआई पीओ का हो, चाहे आईबीपीएस आरआरबी का हो, तो उनके मेन्स के लिए जो है इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सेशन लेकर आ रही हूं मैं संडे को सुबह 6:30 बजे। तो बिल्कुल जुड़ना मत भूलिएगा mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। अब बढ़ रहे हैं हमारे एमसीक्यू सेशन की तरफ। जल्दी से बता दो कमेंट बॉक्स में लिखकर कि सब लोग रेडी हो कि नहीं। और भाई चोरी चोरी चुपके चुपके सेशन नहीं देखोगे, 400 से ज्यादा लोग जुड़े हुए हो। कहाँ पर आ जाना है कमेंट बॉक्स में और आंसर देना स्टार्ट करने लग जाना है, ठीक है। <clears throat> अभिषेक सर कह रहे हैं जो हेल्दी होता है वो कॉस्टली होता क्यों, ऐसा क्यों है? तो अगर मैं बात करूं तो ये हमारे जो ड्रैगन फ्रूट है ये बहुत कम ग्रो होता है, जैसे कीवी भी हमारे यहाँ बहुत कम ग्रो होती है, ठीक है, जिस वजह से क्या होता है ये फ्रूट सबके सब क्या हो जाते हैं, महंगे हो जाते हैं। ऐसा नहीं है आप एप्पल खा लो, an apple a day keeps a doctor away, केला खा लो, वो भी जो है क्या होता है, हेल्दी होता है। तो सारे फ्रूट्स में अपने आप में कोई ना कोई विटामिन या फिर कोई ना कोई ऐसे हेल्दी चीजें अवेलेबल रहती हैं। जैसे सारी सब्जियों में कुछ ना कुछ होता है, वैसे सारे फलों में कुछ ना कुछ जो है एक्स्ट्रा इंग्रीडियंट्स बिल्कुल रहते हैं। चलो नेक्स्ट बात कर रहे हैं और पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं और पहला क्वेश्चन आ रहा है आपकी स्क्रीन पर।
Who among the following is going to launch the second edition of India Innovation Index? India Innovation Index का दूसरा संस्करण किसके द्वारा लॉन्च कर दिया गया है? इंडिया इनोवेशन इंडेक्स का दूसरा संस्करण किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, जल्दी से बता दो। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स का दूसरा संस्करण किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो बिल्कुल किससे लॉन्च किया है इसने? नीति आयोग ने लॉन्च किया है। किसने लॉन्च किया है? नीति आयोग ने लॉन्च किया है। अब सुन लो, प्लानिंग कमीशन योजना आयोग की बात करें जो 5 ईयर प्लान्स बनाता था, जो क्या बनाता था? पंचवर्षीय योजनाएं बनाता था। 5 ईयर प्लान्स की अगर हम बात करें तो प्लानिंग कमीशन को एबॉलिश कर दिया गया था जैसी मोदी सरकार आई थी, कब? अगस्त 2014 में। नीति आयोग को लाया गया, National Institution for Transforming India को लाया गया कब? 1 january 2015 में, जिसके चेयरपर्सन तो कौन है? प्राइम मिनिस्टर, वाइस चेयरमैन है राजीव कुमार, सीईओ का नाम क्या है? अमिताभ कांत, और जो है full time members, part time members और एक्स ऑफिशियो मेंबर्स है नीति आयोग में। अब नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल जो राष्ट्रीय विकास परिषद था, जिसे 1952 में बनाया गया था, ये एक इंपॉर्टेंट संस्था हुआ करता था। जब तक राष्ट्रीय विकास परिषद नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल किसी भी पंचवर्षीय योजना पर हामी नहीं दे देता था, अपना कंसेंट नहीं दे देता था, तब तक प्लानिंग कमीशन कोई भी 5 ईयर प्लान को इंप्लीमेंट नहीं कर पाता था। तो ये एक इंपॉर्टेंट संस्था था, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, ठीक है, तो मुझे फाइनेंस मिनिस्टर तो सभी को पता है कौन है, निर्मला सीतारमन है। मुझे एक बात लिखकर बताओगे कहां पर कमेंट बॉक्स में कि फाइनेंस सेक्रेटरी का नाम क्या है, वित्त सचिव का नाम क्या है, क्योंकि वित्त सचिव के सिग्नेचर 1 रुपए के नोट में होते हैं। तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओगे कि देश के फाइनेंस सेक्रेटरी का नाम क्या है, वित्त सचिव का नाम क्या है, और देश के CVC कौन है, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन कौन है, केंद्रीय सतर्कता आयोग के अध्यक्ष कौन है देश के, ये लिखकर बताओ मुझे फटाक से कमेंट बॉक्स में। पहला क्वेश्चन है देश के फाइनेंस सेक्रेटरी का नाम लिखकर बताना है, देश के वित्त सचिव का नाम लिखकर बताना है आप सबको। और दूसरा क्वेश्चन है मेरा CVC का नाम, देश के चीफ विजिलेंस कमिश्नर का नाम बताना है आपको। CVC कौन है देश के, चीफ विजिलेंस कमिश्नर कौन है देश के, ये लिखकर बताओगे कमेंट बॉक्स में फटाफट। फाइनेंस सेक्रेटरी का नाम आ गया भाई अजय कुमार भल्ला जी, नहीं फाइनेंस सेक्रेटरी वो तो फॉरेन सेक्रेटरी हो गए ना, हर्ष श्रृंगला जी, बिल्कुल सही। अभिषेक सर का आंसर आ गया है। फाइनेंस सेक्रेटरी कौन है? अजय भूषण पांडे जी हैं, ठीक है, कौन है? अजय भूषण पांडे जी हैं। और अजय भूषण पांडे जी क्या भी है? रेवेन्यू सेक्रेटरी भी हैं, राजस्व सचिव भी हैं। अब किनका नाम बताना था मुझे? चीफ विजिलेंस कमिश्नर का नाम बताना था। अब मुझे बताना था चीफ विजिलेंस कमिश्नर का नाम, कौन बताएगा? एनके सिंह जी कौन है? एनके सिंह जी के पास फाइनेंस कमीशन है, वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं वो, ठीक है ना। <clears throat> आकांक्षा मैम करवा दूंगी, ठीक है, कोई इशू आ रहा होगा आकांक्षा मैम टेलीग्राम पे मुझे पिंग कर देना कौन सी आईडी जो है अनब्लॉक करानी है, ठीक है। गुस्सा नहीं होना भाई, गुस्सा जो है बहुत बुरा होता है, मैं गुस्सा नहीं होना। चीफ विजिलेंस कमिश्नर का नाम बताओ जल्दी से। संजय कोठारी जी का नाम आ गया है। चीफ विजिलेंस कमिश्नर कौन है देश के? तो चीफ विजिलेंस कमीशन की अगर मैं बात करूं जिसे 1964 में बनाया गया था, तो बिल्कुल जो है कौन है चीफ विजिलेंस कमिश्नर का नाम पूछ रही हूं मैं। चीफ विजिलेंस कमिश्नर कौन है देश के?
ठीक है, तो बिल्कुल नाम आ गया है, संजय कोठारी जी हैं chief vigilance commissioner. NK Singh ji के पास फाइनेंस कमीशन है, वित्त आयोग है, ठीक है, फाइनेंस कमीशन का काम अलग होता है। बिल्कुल संजय कोठारी जी हैं पक्का। ये जो है बिमल जुल्का जी का नाम भी जो है कहा जा रहा है, बिमल जुल्का जी भाई पहले थी, अब कौन है? संजय कोठारी जी हैं चीफ विजिलेंस कमिश्नर। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यस ओके आकांक्षा मैम, कोई बात नहीं, आप जो है पिंग कर दीजिएगा लास्ट में, ठीक है, या फिर टोल फ्री नंबर पर कांटेक्ट कर लीजिएगा mahendras.org पे, बिल्कुल आपकी क्या करा देंगे, या किसी के थ्रू आपको यूज करता होगा तो उससे बोल दीजिए आपकी आईडी भेज दे तो उसे अनब्लॉक करवा दूंगी मैम। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, what was the rank of India in the global fire power index 2021? आप सुनो, ये ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स क्या है? तो मिलिट्री स्ट्रेंथ को ये बताता है कि कौन सी कंट्री की मिलिट्री आर्मी जो है कितनी स्ट्रॉन्ग है, कितनी स्ट्रेंथफुल है। तो मिलिट्री स्ट्रेंथ को ये बताता है global fire power index. Global fire power index में भारत का रैंक क्या है, भारत की मिलिट्री कितनी स्ट्रेंथफुल है, कितनी स्ट्रॉन्ग है। तो आपके पास ऑप्शन है इंडिया का रैंक क्या है, 4th, 11th, 24, 32 या फिर 46। जिसने पढ़ा होगा वो बता देगा। ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में इंडिया का रैंक कितना है? बिल्कुल श्रीधर बारिक सर ने जो है आंसर दे दिया है, ठीक है ना। <clears throat> Shivam sir की बात हो गई है टेक्निकल टीम से, शिवम सर का कुछ इशू है वो शिवम सर को पता होगा, शिवम सर की बात मैंने करवा दी थी। ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स जो है इसमें इंडिया का रैंक कितना है भाई? 4th है। मतलब इतना पीछे भी मत कर दो यार देश की मिलिट्री को, थोड़ा तो भरोसा रखो, ठीक है, देश की मिलिट्री पर। तो इंडिया का रैंक कौन सा है भाई? 4th निकल कर आया। इंडिया का रैंक कौन सा है? 4th है, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो अगला क्वेश्चन ये है कि ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में किस कंट्री ने टॉप किया है, मतलब किस कंट्री की जो मिलिट्री है वो सबसे ज्यादा स्ट्रेंथफुल है। तो ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में किस कंट्री ने टॉप किया है? ऑप्शन है चाइना, रशिया, यूएस, जापान या फिर यूके की। तो बिल्कुल कौन सी कंट्री की होगी जिसकी मिलिट्री सबसे ज्यादा स्ट्रेंथफुल होगी, वो कौन सी कंट्री है? यूएस है। कौन सी है? बिल्कुल यूएसए है, ठीक है। कौन सी है? यूएसए है। दूसरे नंबर पर कौन है? रशिया है। तीसरे नंबर पर है कौन? चाइना है। चौथे नंबर पर भारत है और पांचवें नंबर पर कौन है? जापान है फिर, ठीक है ना। बिल्कुल कौन सी है? यूएसए है। <clears throat> चलो नेक्स्ट बात करते हैं, अपने अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं और अगला क्वेश्चन है भाई चाइना, मतलब इतना भरोसा चाइना पे और देश पे बिल्कुल भरोसा नहीं, 32 रैंक कह रहे थे, ठीक है, और अभी कह रहे हो कि टॉप किया है किसने? चाइना के आर्मी ने। अरे भाई चाइना नहीं होगा, यस यूएसए, रशिया है, चाइना है, इंडिया है, फिर सुजीता 5th number पर कौन है? जापान है। नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, which organisation has organised the Davos agenda summit 2021? किस संगठन ने दावोस एजेंडा शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन किया है? तो भाई दावोस जो है वो जगह है, कहाँ पर लोकेटेड है? स्विट्जरलैंड में लोकेटेड है। दावोस एजेंडा समिट जो है किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा हाल ही में कंडक्ट किया गया है?
हाल ही में कंडक्ट किया गया है किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, जिसका अक्सर सम्मेलन दावोस में ही होता है, तो वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है, विश्व आर्थिक मंच है। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है। और ध्यान रखना वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है 1971 में बनी थी। ईयर तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का हेडक्वार्टर इंपॉर्टेंट है, जो कहाँ पर लोकेटेड है? कोलाग्न में, और ये जगह है कहाँ पर? स्विट्जरलैंड में। तो जेनेवा में नहीं है, याद रखना हेडक्वार्टर। और इसके जो अध्यक्ष हैं, डायरेक्टर जनरल है, उनका नाम क्या है? क्लॉस स्क्वाब है। इनके जो डायरेक्टर जनरल है, लीडर है, उनका नाम क्या है? क्लॉस स्क्वाब है। ये भी जो है खूब न्यूज में बने रहते हैं, क्लॉस स्क्वाब भी, ठीक है ना। क्लॉस स्क्वाब है, जिनकी अगर मैं बात करूं तो ये बिलोंग करते हैं कहाँ से? जर्मनी से। ये बिलोंग करते हैं कहाँ से? जर्मनी से। आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक दोनों का हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है। और सीआईआई का हेडक्वार्टर आप बताओगे भाई, कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीज, ये तो हमारे देश का ही है। कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीज का हेडक्वार्टर आप लोग बताओगे कमेंट बॉक्स में। और कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के प्रेसिडेंट का नाम भी लिखकर बताओगे, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट रहता है। सीआईआई के अध्यक्ष कौन है, प्रेसिडेंट कौन है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है। हेडक्वार्टर तो मैं बता दे रही हूँ कहाँ पर लोकेटेड है, न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। अब प्रेसिडेंट का नाम आप लिखकर बताओगे कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री का। यस, नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगले क्वेश्चन की। Abohar wild life sanctuary is situated in which state? Abohar वन्यजीव अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में स्थित है? तो बिल्कुल न्यूज में बना रहता है अबोहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये कहाँ पर लोकेटेड है? ऑप्शन है गुजरात, कर्नाटका, तमिलनाडु, यूपी या फिर पंजाब। <clears throat> Gita Gopinathan बिल्कुल आईएमएफ में है, ठीक है। गीता गोपीनाथन जो है आईएमएफ में है। इसके अलावा वर्ल्ड बैंक में हमारी तरफ से, इंडिया की तरफ से अंशुला कांत जी हैं। जल्दी से बता दो भाई <clears throat> अबोहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। उससे पहले सीआईआई के प्रेसिडेंट का नाम जो है वो मैं सुनना चाहती हूँ। सीआईआई के प्रेसिडेंट जो है वो कौन है? बिल्कुल सही, कौन है भाई? उदय कोटक जी हैं। कौन है? उदय कोटक जी हैं, बिल्कुल बहुत बढ़िया, उदय कोटक जी हैं। Very very good Manmeet sir, बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट बात कर रहे हैं Abohar wild life sanctuary, Abohar वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? तो बिल्कुल आंसर आने लग गए हैं, कहाँ पर लोकेटेड है भाई? पंजाब में लोकेटेड है, ठीक है। और कल रात वाले जो इंपॉर्टेंट 10 क्वेश्चन थे उसमें मैंने पंजाब की एक इंपॉर्टेंट योजना भी कराई थी, वो भी एक बार क्या कर लेना, वहां से देख लेना, ठीक है। और उसके पीडीएफ भी आपको mahendraguru.com की वेबसाइट पर मिल जाते हैं। नेक्स्ट बात करें अगले क्वेश्चन की, who is the CEO of NITI Aayog? NITI Aayog के सीईओ का नाम बताना है। देखो एग्जामिनेशन में क्वेश्चन को ना थोड़ा खुला करके दिमाग पढ़ना, एकदम से गलती से कुछ भी मत लगाया ना, ठीक है ना। तो सीईओ पूछा गया है नीति आयोग का, वाइस चेयरमैन या फिर जो है चेयरपर्सन नहीं पूछे गए हैं। सीईओ कौन है नीति आयोग के? तो कौन है भाई? अमिताभ कांत जी। वाइस चेयरमैन कौन है नीति आयोग के? राजीव कुमार जी हैं। एनके सिंह जी 15वें वित्त आयोग 15 फाइनेंस कमीशन के क्या है? अध्यक्ष हैं। फाइनेंस कमीशन के बारे में संविधान के आर्टिकल 280 में लिखा हुआ है। फाइनेंस कमीशन को कितने सालों के लिए बनाते हैं प्रेसिडेंट? तो 5 सालों के लिए बनाते हैं। सुनील अरोड़ा जी कौन है, ये कौन लिखकर बताएगा कमेंट बॉक्स में? सुनील अरोड़ा जी कौन है ये कमेंट बॉक्स में लिखकर कौन बताएगा, फटाक से बता दो। सुनील अरोड़ा जी जो कौन है? <clears throat> सुनील अरोड़ा जी कौन है देश के? जल्दी से बताओ कमेंट बॉक्स में लिखकर। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। Sangeeta ma'am, Priya ma'am, Praveen sir, Kiran ma'am, Rishikesh sir, Bhim sir, Govind sir, Vilas sir, okay Vikas sir हैं, विलास सर भी जुड़े हुए हैं, रंजीत सर, जल्दी से बताओ भाई सुनील अरोड़ा जी कौन है? Priya ma'am, Arvind sir, Yukta, Nidhi ma'am, Bharti ma'am, फटाक से लिखकर बताओ। Palak ma'am, Angad sir, <clears throat> Pushparanjan sir बताओ तो, Dinesh sir, Prince sir, Sunil Arora ji कौन है? मनमीत सर, नीति आयोग के सीईओ तो अमिताभ कांत जी है। सुनील अरोड़ा जी कौन है देश के, क्या है सुनील अरोड़ा जी? जल्दी से फटाक से लिखकर बता दो भाई। सुनील अरोड़ा जी, आदर्श सर कौन है? बिल्कुल आकांक्षा मैम का आंसर आ गया भाई। चीफ इलेक्शन क्या है? कमिश्नर है देश के। सीईसी है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर है देश के। कौन है देश के? चीफ इलेक्शन कमिश्नर है भाई, बहुत बढ़िया। सीईसी है देश के, चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, वेरी गुड। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Who among the following is the director general of India coast guard? ठीक है, इंडिया कोस्ट गार्ड जो कोस्टल एरियाज को पूरी तरीके से क्या करता है, पूरी तरीके से क्या करता है, कंट्रोल करता है, प्रोटेक्ट करता है, वो है आईसीजी। ठीक है, इंडियन कोस्ट गार्ड जो है उसके डायरेक्टर जनरल कौन है? इंडियन कोस्ट गार्ड आईसीजी के डायरेक्टर जनरल कौन है? आपके पास ऑप्शन है कृष्ण स्वामी नटराजन जी, KR Nautiyal, VSR मूर्ति या फिर राजेंद्र सिंह। तो इंडियन कोस्ट गार्ड जो है ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो सीज के आसपास ऑपरेशन होते हैं उन्हें गार्ड करता है, उन्हें प्रोटेक्ट करता है। इंडियन कोस्ट गार्ड के जो है अध्यक्ष कौन है, जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर भी काम करता है? तो बिल्कुल इसके अध्यक्ष जो है वो कौन है, जल्दी से बता दो। इसके अध्यक्ष कौन है? पेट्रोलिंग करता रहता है, गश्त लगाता रहता है, इंडियन कोस्ट गार्ड के जवान होते हैं। आईसीजी इंडियन कोस्ट गार्ड के डायरेक्टर जनरल कौन है? तो बिल्कुल सही आंसर आ गया है। ऋषिकेश सर एक दिन तो बनोगे ना, ठीक है, इसलिए जो है अभी से क्या डाल लूं, आदत डाल लूं। कौन बने हैं? बिल्कुल कृष्ण स्वामी नटराजन जी हैं। इंडियन कोस्ट गार्ड के डायरेक्टर जनरल कौन है? कृष्ण स्वामी नटराजन जी हैं। वेरी गुड राजन सर, बहुत बढ़िया भाई। देखो एग्जामिनेशन में तुक्का नहीं मारना है, ठीक है, एग्जामिनेशन में तुक्का नहीं मारना है कि नहीं बन रहा तो जय माता दी करके तुक्का मारा है, ठीक है ना, ज्यादा तुक्का नहीं मारना है, थोड़ा बहुत चलेगा कि अगर 90% श्योर और 10% ऐसी सिचुएशन है तो ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? कारगिल विजय दिवस के बारे में बात की जा रही है। कारगिल विजय दिवस जो है कब मनाया जाता है? देखो इंपॉर्टेंट डेज हैं ये सारे। कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? 28 जून, 24 अप्रैल, 25 मई या फिर 26 जुलाई। कारगिल विजय दिवस जो है कब मनाया जाता है? <clears throat> कारगिल विजय दिवस जो है कब मनाया जाता है, जल्दी से बता दो। कारगिल विजय दिवस जो है कब मनाया जाता है? <clears throat> तो बिल्कुल कब मनाया जाता है भाई? 26 जुलाई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 26 जुलाई को मनाया जाता है कारगिल विजय दिवस। इसी दिन 1999 में जो है इंडिया ने सक्सेसफुली कमांड की थी हाई आउटपोस्ट पर, ठीक है ना। तो कारगिल विजय दिवस मनाया जाता है हर साल का 26 जुलाई को मनाया जाता है, हर साल 26 जुलाई को मनाया जाता है।
3 महीने का जो है ऑपरेशन विजय चलाया गया था, 3 महीने का ऑपरेशन विजय चलाया गया था लाइन ऑफ कंट्रोल पर, ठीक है ना। 3 महीने का जो है ऑपरेशन विजय चलाया गया था लाइन ऑफ कंट्रोल पर। तो कारगिल विजय दिवस जो है मनाया जाता है कब? कारगिल विजय दिवस जो पाकिस्तान के साथ वॉर हुई थी कब मनाया जाता है? बिल्कुल 26 जुलाई को मनाया जाता है। यस, नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नाटो का हेडक्वार्टर पूछ रहा है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर पूछ रहा है जिसमें इंडिया शामिल नहीं है। नाटो का मुख्यालय पूछा जा रहा है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर पूछा जा रहा है। नाटो की फोर्सेस में इंडिया की फोर्स शामिल नहीं है। नाटो का हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है? नाटो जो है उसे 1949 में बनाया गया था। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो इसमें जो है 30 कंट्रीज शामिल है। 30 कंट्रीज का ये मिलिट्री समूह है नाटो, जिसमें इंडिया शामिल नहीं है। जिसके सेक्रेटरी जनरल की बात करें तो उनका नाम क्या है? जेंस स्टोल्टेनबर्ग है सेक्रेटरी जनरल। नाटो का हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है? तो बिल्कुल कहां पर लोकेटेड है भाई? ब्रुसेल्स बेल्जियम में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है नाटो का हेडक्वार्टर? ब्रुसेल्स बेल्जियम में लोकेटेड है। ब्रुसेल्स जो है वो कैपिटल है किसकी? बेल्जियम की कैपिटल है। आज के जो है क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं और ये कुछ अपकमिंग ऑनलाइन बैचेस हैं। कल 20 जनवरी से मतलब बुधवार से 10:30 से 12:30 IBPS PO clerk का एक नया बैच स्टार्ट हो चुका है। 27 जनवरी अगले बुधवार से 8 से 10 IBPS PO और 1 से 3 CGL CHSL के लिए न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप mahendras.org की वेबसाइट विजिट कर सकते हो और जूम प्लेटफॉर्म से हमारे साथ बेसिक से अपनी तैयारी में जुड़ सकते हो। और एक बात, जिन्होंने भाई प्री क्वालिफाई किया है, मैं एक बात बता दूं कि 7 से लेकर सुबह 11 बजे तक, 7 से लेकर सुबह 11 बजे तक जूम प्लेटफॉर्म पर मेंस के लिए स्पेशल बैच चल रहा है जिसमें बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं, तो आप उसमें बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हो। उसके लिए भी mahendras.org की वेबसाइट पर विजिट करके या फिर टोल फ्री नंबर पर कॉल करके जो है हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हो जूम बैचेस में भी। नेक्स्ट बात करें, फ्री ऑफ कॉस्ट बैच है मेंस के कैंडिडेट्स के लिए, बिल्कुल आप उसमें कनेक्ट हो सकते हो, ठीक है। और जितने भी मेरे प्यारे कैंडिडेट्स, प्यारे साथी अभी तक टेलीग्राम से नहीं जुड़े, आप सिलेक्शन विद चांदनी के नाम से टेलीग्राम पे सर्च करके मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हो। सारे इंपॉर्टेंट नोट्स, PDF और कोई भी दुख दर्द परेशानी हो तो बिल्कुल यहाँ पे क्या कर सकते हो, पिंग कर सकते हो। जब भी मुझे टाइम मिलेगा तो मैं डेफिनेटली रिप्लाई कर देती हूँ। आज के सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। जितने भी कैंडिडेट्स जुड़े हुए थे, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जाते जाते बेल आइकन दबाते जाएं जिससे कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस ना हो पाए। और भाई सेशन को लाइक कर दीजिएगा। सब लोग अपना ध्यान रखिएगा। Thank you very much to all of you इतनी सुबह से जुड़ने के लिए। 7:30 से एडिटोरियल सेशन लगा होगा तो बिल्कुल उससे कनेक्ट हो जाइएगा। अब मिलेंगे रात में 12 बजे अपने 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए अपने अपने परिवार का खूब ध्यान रखिएगा, बढ़िया से पढ़ाई करिएगा, टेंशन फ्री होकर, स्ट्रेस फ्री होकर पढ़ाई करते रहिएगा, क्योंकि अब एग्जामिनेशन पास में है तो स्ट्रेस में नहीं जाना है, डिप्रेशन में नहीं जाना है। अपने आप को खुद ब खुद क्या करते रहना, मोटिवेट करते रहना है। सब अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye guys, take care, have a nice day to all of you. आप सबका दिन शुभ हो। बाय बाय, जय हिंद।